नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। दुनिया में तेल का समीकरण ऐसा है कि उसके महत्वपूर्ण ठिकानों पर अगर आंच आ जाए तो पूरी दुनिया हिल जाती है। सऊदी अरब के दो महत्वपूर्ण ठिकाने जो Aramco के थे, उस पर हमला हुआ है। ये इस समय की सबसे महत्वपूर्ण खबर है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार प्रबीर। तो प्रबीर, जब हम अमूमन सुनते हैं भारत से तो सऊदी अरब का ख्याल आते ही तेल का ख्याल आता है, और तेल के महत्वपूर्ण ठिकानों पर हमला हो गया है, तो इसका क्या असर पड़ सकता है तेल की कीमतों पर?
देखिए, तेल के कीमतों का असर तो पड़ चुका है, हम्म। क्योंकि अभी करीब उसका 10 डॉलर एक बैरल का कीमत बढ़ चुका है अंतर्राष्ट्रीय मार्केट पे। हमारा 80% तेल जो है हमारी इंपोर्टेड होती है, इसीलिए हमारे अर्थनीति पे इस पे आँच तो ज़रूर आएगी। कितना दिन तक ये तेल कि जो Aramco के ऊपर जो हमला हुआ है उससे कितने दिन दिन तक सऊदी अरब इसको रिवाइव नहीं कर पाएगा, पुराने स्टेज पे वापस कब तक जा पाएगा, देखने वाली बात है। कुछ लोग कह रहे हैं कि इस पे तीन चार हफ्ते भी लग सकते हैं, और Aramco ने खुद कहा है, सऊदी अरब ने खुद कहा है कि तीन चार दिन के अंदर वो शायद इसका एक तिहाई हिस्सा जो इनका, उनका तेल का उत्पादन करीब 50% हो गया है, कहा कि एक तिहाई हिस्सा वो रिस्टोर कर देंगे और इसके बाद कुछ वीक्स के अंदर ये पूरा रिस्टोर कर देंगे। तो ये देखना पड़ेगा क्या होगा। पर ये सवाल सिर्फ नहीं है, सवाल है कि हूती का जो आक्रमण, उन पे हमला जो हुआ है, अगर ये ईरान की तरफ कर दिया जाता है, जिसकी कोशिश इस वक्त जारी है, तो और बड़ा जंग हो सकता है जिसमें और भी तेल की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वहाँ पर उसका विध्वंस होने का ये पॉसिबिलिटी है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और इसके साथ साथ दुनिया की तेल के दुनिया में सिर्फ नहीं पर दूसरे चीज़ों पे इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा।
इसके, इस हमले का जिम्मेदारी तो यमन के हुती विद्रोहियों ने ली, लेकिन US ने यह कहा कि इस हमले के पीछे ईरान है, तो इसके पर आपकी क्या राय है?
देखिए, पहली बात तो ये हमला हूती जो किए, हूती ने कहा है, उन्होंने किया है, इस पर विश्वास करने का ज़रूर काफ़ी चीज़ें हैं। ये लगातार पिछले दो महीने से ये अपने ड्रोन अटैक्स सऊदी अरब की अलग-अलग जगहों पे कर चुके हैं। पहले यहाँ पर किया था, इसके बाद उन्होंने इधर किया है। आ, इस बार जो है उसके अटैक आपके सबसे बड़े जो कारखाने हैं वहाँ पे, बड़े प्रोडक्शन यूनिट्स है, तो उन पर किया है।
हम्म, हम्म।
एक है आपका आपका काक जो एक रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स है जो करीब करीब आधा तेल जो रस तनूरा से एक्सपोर्ट होता है वो उसको हैंडल करता है।
हम्म हम्म।
तो एक बहुत बड़ा इसमें धक्का तो सऊदी अरब की तेल की इंफ्रास्ट्रक्चर पे है। और दूसरा हमला जो उन्होंने कहा कुरैश पे किया है।
हम्म।
तो ये दोनों जगहों पे अगर हम देखें तो जो DRONES के इन्होंने तस्वीर करीब पाँच महीना पहले उन्होंने दिखाया था, सामा थ्री करके एक ड्रोन उन्होंने दिखाया था जो काफ़ी दूर तक जा सकती है, 1500-1600 किलोमीटर उसकी रेंज है।
हम्म।
उसकी तस्वीर से जो लगता है उसके ऊपर एक छोटी सी जेट इंजन भी है जो बहुत आसानी से इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में मिल जाता है।
हम्म हम्म।
तो इसमें बहुत बड़ा ऐसी कोई कारीगरी नहीं है जो आज के तारीख पे इस तरह के एक ड्रोन बनाने के लिए करना पड़ता है। इसीलिए येमेनी हूती ये कर सकते हैं, ये एक्चुअली हमें विश्वास करना चाहिए और करके वो दिखा भी रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो चीज़ है इसका वजह यही है कि सस्ते में ड्रोन बनाना आज के तारीख पे क्यों संभव है कि इसकी जो बेसिक गाइडेंस सिस्टम है ये बड़े सस्ते से बन सकता है। मतलब पंद्रह बीस हज़ार डॉलर में एक कार एक कार ऐसे ड्रोन आप बना सकते हो जो कि 1500 किलोमीटर दूर पहुंच सकते हैं। कितना एक्सप्लोसिव्स वो कैरी कर सकते हैं और कितना एक्यूरेट हो गए वो देखने वाली बात है।
हम्म
पर 10 से 30 फीट की एक्यूरेसी लोग कह रहे हैं। जो DRONES इनका गाइडेंस सिस्टम है ये हमारे जो मोबाइल के चिपसेट है उससे ही करीब करीब बन जाता है।
हम्म हम्म।
और उसके साथ जो कैमरा है उस पर एक ऑल्टीमीटर अगर लगे तो वो काफ़ी ज़मीन के पास चलता है, मैंने रेडार उसको पकड़ नहीं सकता, जिसका जो क्रूज मिसाइल करता है।
हम्म हम्म। हम्म
क्रूज मिसाइल को क्यों पकड़ नहीं सकता रेडार? क्योंकि वो ज़मीन के बहुत पास से चलता है, तो वो भी हो सकता है। तो ये सब आज के तारीख पे बड़े आसानी से अंतर्राष्ट्रीय मार्केट पे सस्ते में मिलता है। और इसीलिए ये समझना कि येमेनी ने नहीं किया, इसको Houthis ने नहीं किया और किसी ने करके दिया, ये मुझे नहीं लगता सही होगा।
हम्म।
येमेनियों के अंदर या हूतियों के अंदर ये काबिलियत है, ये ये सब चीज़ों अंतर्राष्ट्रीय स्तर के चीज़ें लेके बनाना। ज़रूर इस पे ईरान के समर्थन हो सकता है, ज्ञान हो सकता है, नॉलेज हो सकता है, पर ये इसके ये भी आप देखिए Houthis पे जितना आक्रमण हो रहा है, जितना अटैक्स हो रहा है, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस की हथियारों से हो रहा है।
हम्म। हम्म
उसके बारे तो बात नहीं करते कि 18 मिलियन येमेनी इस वक्त भूखमरी के कगार पे है, उसमें एक मिलियन लोग ऑलरेडी बहुत हद तक ऐसे हालत में जिसे कहते हैं अक्यूट स्टारवेशन के हालात में है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। भूख के।
तो स्कूल्स वहाँ नहीं चलते, हॉस्पिटल नहीं चलते, बिजली की बिजली घर बंद है, पानी साफ करने का केंद्र सब बंद है। तो ये विध्वस्त होने के बाद, जिसको एक ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर के नाम से सभी कह रहे हैं, उसके बारे में बात नहीं कर रहे, उसकी हथियार कौन दे रहा है और कौन उसको चला रहा है, किस पर अटैक हो रहा है। हम यमनियों पर ये अटैक है Houthis के नाम पे, तो उस पर बात ना करके ईरान पे बात हो रहा है कि ईरान के इस पीछे हाथ है। सवाल है अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस का तो हथियारों का हाथ तो है ही, तो सऊदी अरब का किसने अधिकार दिया हूतियों पे Yemen में जाके आक्रमण करने का? उसके बारे में इंटरनेशनल लॉ तो उसके बारे में बात नहीं कर रही है, कर ईरानियों की इसके पीछे साजिश है।
हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत ही हिपोक्रिटिकल पोजीशंस है और इसको सही माने में देखना चाहिए। Yemen में शांति होनी चाहिए और सऊदी अरब जो आक्रमण Yemen पे कर रहा है उसको सिविल वॉर के नाम पे उससे विड्रॉ कर जाना चाहिए, जैसे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स थोड़े दिन पहले किया है।
हम्म हम्म।
और इसीलिए ये चीज़ ना करके इसको इस जंग की मोड़ जो है उसमें ईरान की तरफ कर देना मेरे ख्याल से और भी जंग को आमंत्रित करना है दुनिया में, और तेल का इंफ्रास्ट्रक्चर तो इसमें तहस नहस हो ही जाएगा।
आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि, कि हूती के पास काबिलियत है कि वो उसे प्रभावित कर सके। तो अगर इनके पास ये काबिलियत है और सऊदी अरब के भी एक सैन्य क्षमता होगी तो ये किस तरीके से उस पूरे संवेदनशील इलाके को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं, जिस पर आपने पहले ही बात की थी?
देखिए, सऊदी अरब चार साल से हूतियों पे जंग करे जा रहा है क्योंकि वो एक पपेट सरकार सऊदी अरब को वहाँ बनाना चाहते हैं और बरकरार रखना चाहता है। हूती उसको नहीं माने हैं, इसलिए जंग हुआ है और ये जंग चार साल से होने के बाद भी उसके सऊदी अरब इस पे कोई का, क्या कह सकते हैं सक्सेस की कोई अभी दिख नहीं रहा है वहाँ पर।
हम्म
तो इससे साफ है कि ये जंग अगर चलेगा तो Yemen इससे सफ़र करेगा, पर सऊदी अरब को लग रहा था उन पर कोई असर नहीं पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
अब जो है हूथियों ने दिखाया ये जंग अगर हमारे ऊपर अब हमला इस तरह से करोगे, हमारे लोग अगर भुखमरी के कगार पे होंगे, हमारे यहाँ पर इसका असर पड़ेगा, तो आप इस आँच से बचोगे नहीं। और ये उन्होंने साबित कर दिया सऊदी अरब के शहरों पर अटैक करके, और इस बात Aramco जो उसकी लाइफलाइन है, Aramco की लाइफलाइन को उन्होंने आक्रमण करके दिखाया कि युद्ध की आंच आपके पर ऊपर भी आने वाला है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये अगर सऊदी सही समझे तो शांति के तरफ बढ़ेंगे, अगर नहीं समझेंगे तो और भी बड़ा जंग की तरफ बढ़ सकता है। अमेरिका की इसमें कोशिश रहेगी, इसराइल की कोशिश रहेगी इस, इस चीज़ को और भी बढ़ा के ईरान पर हमला किया जाए, पर इसका नतीजा ना उनके लिए ना किसी के लिए दुनिया में अच्छा होने वाला है।
Aramco का नाम आते ही Reliance भारत का नाम आ जाता है, बीस फीसदी की हिस्सेदारी की गई। तो इस इस हमले की वजह से इस पे क्या फर्क पड़ सकता है?
देखिए, Aramco जो पब्लिक ये कहते हैं कि वो आईपीओ घोषणा करने वाले थे, Aramco दुनिया के सबसे बड़ा तेल कंपनी सिर्फ नहीं है, सबसे प्रॉफिटेबल कंपनी भी है।
हम्म
उसका पिछले साल का बैलेंस शीट से 111 बिलियन डॉलर की इसकी प्रॉफिट सिर्फ हुई है, क्योंकि तेल बेचना बेचने में मुनाफा बहुत हाई होता है। तो Aramco को ये जो कंपनी है ये आईपीओ की तरफ जा रही है कि अगर इस तरह से हमला होता है तो क्या आईपीओ उनका बन पाएगा, कोई इसका शेयर क्या खरीदेगा, ये सवाल आता है। और ये उनके पास अगर पैसा नहीं होगा, अगर सऊदी अरेबिया इस वक्त जो Aramco के धन से चलता है उस पर अगर असर आता है तो क्या ये 20 बिलियन बिलियन डॉलर जो है ये Reliance पे लगा पाएंगे? Reliance Reliance का भी खबर है कि Reliance की डेट्स भी बहुत भारी है और वो भी एक काफ़ी बड़ा डेट पे खड़ा है, और अगर Aramco को पैसा नहीं आएगा तो Reliance पर क्या असर पड़ेगा, ये सब सवाल ज़रूर हमारे सामने है। पर मैं मैं समझता हूँ कि इस पे इतना जल्दी से हम इस पे बात न करें, क्योंकि इस वक्त मिडिल ईस्ट जो कहते हैं वेस्ट एशिया की हालात बहुत नाजुक स्थिति में है। ख़ास तौर से ये अगर शांति का तरह नहीं बढ़ा तो ये जंग के तरह अगर तरफ अगर बढ़ता है तो मैं समझता हूँ ये Aramco और Reliance मामूली चीज़ होगी।
हम्म।
इसका जो जो कह सकते हैं तहस नहस इस इलाका का अगर हो जाता है तो दुनिया के सामने एक बहुत बड़ा संकट एनर्जी क्राइसिस के रूप में, तेल के क्राइसिस के रूप में आएगा।
हम्म।
मेरे समझ में इस वक्त हमारा फोकस उस तरह होनी चाहिए।
शुक्रिया इस महत्वपूर्ण विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। आप देखते रहिए NewsClick.